उलियंदर एक सदा बहार जाड़ी है जो आमतोर पर गर्म जलवायू वाले क्षेत्रों में पाई जाती है इसकी विशाक्तता के बावजूद इसके सक्रिय योगिकों से प्राप्थ होने वाले संभावित औशधिय लाभों के कारण यह अध्ययन का विशर रहा है आगे हम उलियंदर से जुड़े कुछ औशधिय गुनों का पता लगाएंगे हृदय संभंधी गतिविधी उलियंदर की संभावित कार्डियोटोनिक गतिविधी यानी हृदय के कार्य को मजबूत करने और विन्यमित करने की क्षमता के लिए जाच की गई है कुछ पशु अध्ययनों से पता चला है कि ओलियंदर में मौजूद कुछ योगिक हृदय संभंधी कार्यों पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं जैसे रक्त परिसंचरण में सुधार और रक्त चाप को कम करना हाला कि इन निशकर्षों की पुष्टी करने और मानव संदर्भ में ओलियंदर की सुरक्षा और प्रभावशीलता निर्धारित करने के लिए अधिक शोध की आवश्शक्ता है क्यूमर रोधी गुन कुछ अध्यैनों ने ओलियंदर के संभावित क्यूमर विरोधी प्रभावों की जाँच की है यह दिखाया गया है कि कुछ पौधों के योगिक इन विट्रो अध्यैनों और पशु मॉडल में कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोख सकते हैं हाला कि ओलियंदर की विशाक्तता कैंसर के उपचार में इसके संभावित उप्योग को सीमित करती है और इसकी प्रभावशीलता और सुरक्षा का मूल्यांकन करने के लिए अधिक शोध की आवश्यक्ता है सूजन रोधी गुन ओलियंदर के संभावित सूजन रोधी प्रभावों पर शोध किया गया है जानवरों पर किये गए अध्यायनों से पता चला है कि पौधे में मौझूद कुछ योगिकों में सूजन कम करने वाले गुन हो सकते हैं इन निशकर्षों से पता चलता है कि ओलियंदर में सूजन संबंधी स्थितियों के उपचार में चिकित्सिय अनुप्रयोग हो सकते हैं हालां कि इसकी क्रिया के तंत्र को पूरी तरह से समझने और मनुश्यों में इसकी सुरक्षा और प्रभावकारिता का मूल्यांकन करने के लिए अधिक शोध की आवश्यक्ता है कुछ अध्यायनों ने ओलियंडर के संभावित अध्यायरल प्रभावों की जाँच की है यह दिखाया गया है कि पौधे में मौजूद कुछ योगिक इन विट्रो अध्यायनों में कुछ वाइरस की प्रतिक्रिती को रोक सकते हैं हाला कि इस प्रभाव को बहतर धंग से समझने और इसकी नैदानिक प्रयोजिता निर्धारित करने के लिए अभी भी अधिक शोध की आवश्यक्ता है एनालजेसिक गुण उलियंडर की एनालजेसिक शमता की जाँच की गई है कुछ पशु अध्यैनों से पता चला है कि पौधे के कुछ अर्क में एनालजेसिक प्रभाव हो सकता है जिससे दर्ध से राहत मिलती है हाला की इसमें शामिल सटीक तंत्र को निर्धारित करने और मनुशों में दर्ध निवारक के रूप में उलियंडर की सुरक्षा और प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने के लिए अधिक शोध की आवश्यक्ता है एंटी स्पास्मोडिक गुण उलियंडर का उपियोग पारमपरिक रूप से मानस पेशियों की एंठन से राहत और एंठन को शांत करने के लिए हरबल चिकित सामे किया जाता रहा है हाला कि इसकी विशाक्तता के कारण किसी स्वास्थ्य पेशेवर की देखरेख के बिना इस उद्देश के लिए आंतरिक उपियोग की अनुशंसा नहीं की जाती है उलियंडर में मौजूद कुछ योगिकों में रोगानु रोधी गतिविधी देखी गई है जिसका अर्थ है कि वे रोगजनक बैक्तीरिया और कवक से लड़ने में मदद कर सकते हैं ये निशकर्ष त्वचा संक्रमन और सुक्षम जीवों के कारण होने वाली बीमारियों के उपचार में संभावित उपियोग का सुझाव देते हैं हाला कि इसकी प्रभावशीलता और सुरक्षा की पुष्टी के लिए अधिक शोध की आवश्शक्ता है परजीवी रोधी गुन उलियंडर का अध्ययन इसके संभावित एंटी पैरासिटिक प्रभावों के लिए भी किया गया है कुछ अध्ययनों में पाया गया है कि पौधे में मौजूद कुछ योगिक आन्तों के परजीवियों से लड़ने में मदद कर सकते हैं हाला कि अन्य पहलूओं की तरह इन निशकर्षों का समर्थन करने और उनकी नैदानिक प्रयोजिता निर्धारित करने के लिए अधिक शोध की आवश्चक्ता है कार्डियोटोनिक गुन यद्यपी ओलियंडर मानव उपभोग के लिए जहरीला है पौधे से निकाले गए योगिकों पर आधारित कुछ दवाओं का उपयोग पारंपरिक चिकित सामे हरिदय संबंधी स्थितियों जैसे कंजेस्टिव हरिदय विफलता के इलाज के लिए किया जाता है प्रतिकूल प्रभावों से बचने के लिए इन दवाओं को सक्ट चिकित सकिये देखरेख में और नियंत्रित खुराक में दिया जाता है कफनाशक गुन कुछ संस्कृतियों में ओलियंडर का उप्योग कंजेशन से राहत देने और फेपरों में कफ को हटाने में मदद करने के लिए एक कफ निस्सारक के रूप में किया गया है हाला की इसकी विशाक्तता और सुरक्षित और अधिक प्रभावी विकल्पों की उपलब्धता के कारण इस उद्देश के लिए इसके उप्योग की अनुशंसा नहीं की जाती है इमेन गौग गुन मासिक धर्म को उत्तेजित करने और अन्यमित मासिक धर्म चक्र से जुड़े लक्षनों से राहत पाने के लिए ओलिएंडर का उप्योग पारंपरिक चिकित सामे किया जाता है हाला कि इसकी विशाक्तता के कारण स्वास्थ्य पेशिवर की देखरेख के बिना इसके आंतरिक उप्योग की अनुशंसा नहीं की जाती है कुछ शोध से पता चलता है कि ओलिएंडर में एंटिस्पास्मोडिक गुन हो सकते हैं जो मांस्पेशियों की एंठन को कम करने और तंतरिका तंतर को शान्त करने में मदद करते हैं हाला कि इसकी विशात्ता के कारण सावधानी बर्ती जानी चाहिए और स्वास्थय पेशेवर की देखरेख और मार्क दर्शन के बिना इसके उप्योग से बचना चाहिए प्रोपय म्यूनो मॉड्यूलेट्री इकाईया प्रारंभिक अध्ययन से संकेत मिलता है कि ओलियंडर में मौझूद कुछ योगिक प्रतिरक्षा प्रणाली पर प्रभाव डाल सकते हैं इन योगिकों में प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को नियंतरित करने की क्षमता हो सकती है जिसका अर्थ है कि वे आटो इम्यून बीमारियों के उप्चार में उप्योगी हो सकते हैं हाला कि इन निशकर्षों की पुष्टी करने और इसकी प्रभाव शीलता और सुरक्षा निर्धारित करने के लिए अधिक शोध की आवश्शकता है एंटिवाइरल गुन सक्रिय यौगिकों की सामगरी के कारण ओलियंडर की एंटिवाइरल क्षमता की जाच की गई है इन विट्रो अध्यैनों से पता चला है कि पौधे के अर्प में हरपीस वाइरस और इन्फ्लूइजा वाइरस सहित कुछ वाइरस के खिलाफ गतिविधी हो सकती है हालाकि नैदानिक परीक्षणों में इसकी प्रभावशीलता और सुरक्षा का मूल्यांकन करने के लिए अधिक शोध की आवश्शक्ता है चिकित्सा गुनों कुछ औश्धिय परमपराओं में घावों और जलने के उपचार में तेजी लाने के लिए ओलियंडर का उप्योग शीर्ष पर किया गया है ऐसा माना जाता है कि इसके सत्रिय योगिक उतक पुनर्जनन और कोलेजन गठन को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं हाला कि इसकी विशाक्तता के कारण इसे त्वचा पर लगाते समय सावधानी बरतना और उचित चिकित सा मार्गदर्शन लेना महत्वपूर्ण है परजीवी रोधी गुन कुछ अध्यैनों से पता चलता है कि कुछ ओलियंडर योगिकों में एंटी पैरासिटिक गतिविधी हो सकती है खास कर कुछ आन्तों के परजीवियों के खिलार हाला कि पौधे की विशाक्तता इस शेत्र में इसके संभावित उपियोग को सीमित करती है और इसकी प्रभावकारिता और सुरक्षा का मूल्यांकन करने के लिए अधिक शोध की आवश्यक्ता है उलियंडर अपनी संभावित सूजन रोधी गतिविधी के लिए अध्ययन का विशय रहा है यह दिखाया गया है कि कुछ पौधों के योगिक शरीर में सूजन वाले पदार्थों के उत्पादन को रोख सकते हैं जिससे गठिया जैसी सूजन संबंधी बीमारियों के इलाज में लाभ हो सकता है हाला कि ओलियंडर की विशाक्तता के लिए इस शेत्र में सतर्क, ग्रिष्टिकोन और आगे के शोध की आवश्शकता है यह देखा गया है कि ओलियंडर के कुछ घटकों का जानवरों के अध्ययन में एनालजेसिक प्रभाव हो सकता है यह योगिक दर्थ से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं, हाला कि मनुशु में उनकी क्रियाविधी और सुरक्षा को बहतर धंग से समझने के लिए अधिक शोध की आवश्शकता है उलियंडर ने प्रारंभिक अध्ययनों में एन्टी फंगल गतिविधी दिखाई है, जिसका अर्थ है कि यह फंगल संक्रमन से लड़ने में मदद कर सकता है कुछ पौधों के योगिकों ने कुछ रोगजनक कवक के विकास को रोखने की क्षमता दिखाई है हाला कि इन प्रभावों की पुष्टी करने और मनुश्यों में फंगल संक्रमन के इलाज में ओलियंडर की सुरक्षा और प्रभावशीलता निर्धारित करने के लिए अधिक शोध की आवशकता है उलियंदर में एंटीकसीडेंट यौगिक होते हैं जो शरीर को मुक्तकणों के कारण होने वाले ओक्सीडेटिव तनाव से बचाने में मदद कर सकते हैं मुक्तकण अस्थिर अनु होते हैं जो कोशिकाओं को नुकसान पहुँचा सकते हैं और उम्र बढ़ने और विभिन बीमारियों में योगदान कर सकते हैं उलियंडर में मौजूद एंटीकसीडेंट इन मुक्तकणों को बेसर करने और समग्र स्वास्थे को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं कुछ शोध से पता चलता है कि ओलियंडर में कुछ योगिक रक्त शरकरा नियंत्रन पर लाभकारी प्रभाव डाल सकते हैं यहाँ देखा गया है कि पौधे के अर्क रक्त शरकरा के स्तर को कम कर सकते हैं और जानवरों के अध्ययन में इंसुलिन समवेदन शील्ता में सुधार कर सकते हैं हाला कि इन प्रभावों और मनुश्यों में मधुमेह के उपचार में उनके अनुप्रयोग को बहतर धंग से समझने के लिए अधिक शोध की आवश्शक्ता है यह सुझाव दिया गया है कि ओलियंडर के कुछ घटकों में नियूरो प्रोटेक्टिव गुन हो सकते हैं जिसका अर्थ है कि वे तंत्रिका तंत्र को क्षती और गिरावट से बचा सकते हैं इन योगिकों का अल्जाइमर और पार्किंसंस जैसे नियूरो डिजेनरेटिव रोगों की रोगथाम और उपचार में संभावित अनुप्रयोग हो सकता है हाला कि इन प्रभावों की पुष्टी करने और उनकी सुरक्षा और प्रभावशील्टा का मूल्यांकन करने के लिए अधिक अध्ययन की आवश्शक्ता है यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि ओलिएंडर एक अत्यधिक जहरीला पौधा है और इसके औश्धी उप्योग की निगरानी परियाप्त ज्यान वाले स्वास्थ्य पेशेवरों द्वारा की जानी चाहिए शेत्र में किसी विशेशग्य के मार्ग दर्शन और सहमती के बिना ओलिएंडर का कभी भी सेवन या उप्योग नहीं किया जाना चाहिए अस्वीकरण इस इबुक में मौझूद जानकारी केवल शैक्षिक और आउट्रीच उद्देशों के लिए है इसका उद्देश्य पेशेवर चिकित्सा सलाह, निदान या उप्चार को प्रतिस्थापित करना नहीं है किसी भी ओश्धिय पौधे या प्राकृतिक उप्चार का उप्योग करने से पहले हमेशा एक स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर से परामर्ष लें औश्धिय पौधों का उप्योग हो सकता है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है या दवाओ या अन्यस्वास्थ्य स्थितियों के साथ परस्पर क्रिया करता है लेखक और संपादक इस इबी में प्रस्तुर्प जानकारी के अनुचित उप्योग के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं लेते हैं की प्याद कैस्चित बनी का दोहाद व्या है और च जी एले अमग्यू सकता शार्य नारव भाव्यों कि लाव्यों क्या ए्या शनि एन्यस्वाू ये ए्या सा घूब क्ट पोई उते है उन्यस्टाद की अप्या बाव्यों को की उवाश्यों सब्स्तुर्प चृड़ छिस झाल झाल